दोस्तों, मान लो आप अपना computer या laptop में एक बढ़िया सा मूवी देख रहे हो, वो भी एक हॉरर मूवी। इसलिए आप अपना laptop से थोड़ा सा दूर बैठे हो या फिर आप अपना बेड में लेटे लेटे एक रोमांटिक मूवी देख रहे हो, तभी आपके साथ कुछ ऐसा होता है जो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। पता है आपके साथ क्या होगा? आपका laptop का ऑडियो आपको सुनाई नहीं देगा। अगर आपके साथ कुछ ऐसा होता है, बाद में आप यूट्यूब में आके सर्च करेंगे, पर ऐसा VIDEO आपको यूट्यूब में, इसलिए ये VIDEO आपके लिए है। VIDEO को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज का टॉपिक होने वाला है कैसे laptop में VIDEO देख सकते हैं और इसी VIDEO का ऑडियो mobile में सुन सकते हैं, वो भी wirelessly और बिना किसी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके। इसके साथ ही मैं यहाँ पे स्क्रीन cast का कुछ प्रो tips भी शेयर करने वाला हूँ, इससे आपका काम और भी आसान हो जाएगा। इसके लिए पहले हमें सेटिंग पे जाना होगा। यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करके सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे आपको सिस्टम में क्लिक करना है और सिस्टम में क्लिक करके नीचे आपको प्रोजेक्टिंग टू दिस पीसी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको अवेलेबल एवरीवेयर और फर्स्ट टाइम ओनली और नेवर ऐसे आप रख सकते हैं और इसे ऑफ करके रखना है और यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली नोटिफिकेशन के थ्रू भी जा सकते हैं। उससे पहले आपको वाईफाई को ऑन कर लेना है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पे नोटिफिकेशन के थ्रू मैं प्रोजेक्टिंग करूँगा। तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप देखने को मिल जाएगा। जैसे ही mobile में cast को ऑन कर देंगे, आपके अपने mobile के हिसाब से आपके पास cast हो सकता है, screen mirroring हो सकता है, नहीं तो आपके पास smart view हो सकता है। आपके पास जो भी अवेलेबल है उसे ऑन कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे एक पॉपअप देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे आपका स्क्रीन cast हो जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा mobile का स्क्रीन laptop में आ गया है। Mobile में मैंने कौन से सेटिंग किया जिससे मेरा स्क्रीन laptop में आ गया है वो भी आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। screen mirroring के टाइम ये सेटिंग आपको डायरेक्टली दिखाई नहीं देगा, इसीलिए मैं यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट कर लेता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आप जैसे ही स्क्रीन cast पे क्लिक करेंगे आपको इस तरह का पॉपअप दिखाई देगा और यहाँ पे जो भी laptop शो करेगा उस पर आपको क्लिक करना होगा। इसी तरह आपका laptop से mobile का screen mirror हो जाएगा। इसके बाद आपको सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे शो टैब्स का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे ये ऑफ होगा तो ऑन कर देना। इसे आप जब भी स्क्रीन में टैप करेंगे ये आपको दिखाई देगा। इसके बाद इसे कस्टमाइज़ करने के लिए आपको जनरल मैनेजमेंट पे जाना है। यहाँ पे आपको माउस एंड ट्रैक पैड पे क्लिक करना है।
इसके बाद पॉइंटर साइज एंड कलर में क्लिक कर देना है। यहाँ पे पॉइंटर साइज लिखा हुआ है, इसके नीचे कलर लिखा हुआ है, तो यहाँ पे इसके कलर को चेंज कर सकते हो। इसके साथ यहाँ पे पॉइंटर साइज पे स्क्रॉल करके इसे छोटा या फिर बड़ा कर सकते हो। अभी जो हमारा VIDEO का मेन पार्ट है उस पे जाएंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे डाटा ऑन कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम एक VIDEO चला के दिखाएंगे और यहाँ पे इसका ऑडियो mobile से आएगा और VIDEO को हम laptop में देखेंगे। पहले हम ऑनलाइन मोड में देखेंगे। इसके लिए हम यहाँ पे यूट्यूब को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे आप डायरेक्टली यहाँ पे देख सकते हैं कुछ भी। तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, जैसे कि मेरा चैनल का नाम है CodeWithNaba, तो यहाँ पे CodeWithNaba लिख देता हूँ और यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरा चैनल आ गया है, यहीं पे मैं क्लिक करता हूँ और थोड़ा सा नीचे आके यहाँ पे मेरा और एक पुराना VIDEO है, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
Whatever you do, it's better with a website.
तो अभी जो ये Add चल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो इसका ऑडियो laptop से आ रहा है।
Introducing Hostinger Website Builder.
इसे पहले स्किप कर लेते हैं। तो मैं अभी के लिए कुछ नहीं बोलूँगा, आपको यहाँ पे ध्यान से सुनना होगा।
हेलो गाइज एंड एवरीवन, अभी मैं बताऊंगा 100 HTML tag के बारे में। दोस्तों एक नहीं दस नहीं पूरे के पूरे 100 मोस्ट इंपोर्टेंट HTML tag के बारे में बताने वाला हूँ। मतलब जिन सारे टैग को
बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है उनके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों प्लीज़ VIDEO को शेयर कर लेना, क्योंकि जो कोई भी कोडिंग सीख रहा है या फिर सीखने वाला है
के लिए ये VIDEO बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग भी है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे हर एक टैग के साथ एक एग्जाम्पल लेके बताऊंगा। इसका मतलब
HTML and coding के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं है, वो इस VIDEO को देख के आसानी से कोडिंग करना सीख जाएगा।
तो हमारा चैनल का नाम VIDEO के नीचे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके राइट साइड में एक सब्सक्राइब का बटन भी दिखेगा, प्लीज उसे प्रेस कर लेना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों देखा आपने कितना आसान था। ऐसे ही आप हेडफोन को भी Connect कर सकते हैं, आप किसी भी ब्लूटूथ को भी Connect कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे अपना हेडफोन को Connect किया हुआ है। अभी दोस्तों हम एक ऑफलाइन VIDEO चलाएंगे तो यहाँ पे डाटा को ऑफ कर लेते हैं और यहाँ पे गैलरी में जाके यहाँ पे हमारा जो ऑफलाइन VIDEO है उसे ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे चला के देखते हैं, ये डायरेक्टली फुल स्क्रीन पे आ गया है। यहाँ पे आप इसका साउंड को, ऑडियो को आप mobile पे भी सुन सकते हैं और पीसी पे भी सुन सकते हैं।
हेलो गाइज एंड एवरीवन, आज हम एक ज़बरदस्त वेबसाइट बनाएंगे और यहाँ पे जो स्क्रीन पे देख रहे हैं वेबसाइट कुछ इस तरह ही दिखाई देगा। तो दोस्तों इस वेबसाइट का खास बात क्या है, जैसे कि दोस्तों
क्लिक करते हैं हमें ये डायरेक्टली होम पेज में ले आता है और यहाँ पे जितने भी बटन दिख रहा है यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि
टैग पे क्लिक करते हैं यहाँ पे और एक वेब पेज ओपन हो जाता है, जो कि यहाँ पे ए टैग का एग्जाम्पल दिया गया है और यहाँ पे एक आउटपुट का बटन भी है, उस पे भी आप क्लिक करके इसका आउटपुट देख सकते हैं।
अभी दोस्तों हमारा लास्ट पॉइंट है, यहाँ पे कुछ Tips & Tricks के बारे में बताऊंगा।
अगर आप कुछ टास्क परफॉर्म कर रहे हैं, यहाँ पे आपको रोटेट करना है तो कैसे करेंगे? तो इसके लिए आपको यहाँ पे ऑटो रोटेशन का ऑन कर लेना है। यहाँ पे मेरे पास ऑटो रोटेट का ऑप्शन है, आपके पास कुछ भी हो सकता है। इसके बाद हमारा दूसरा सेटिंग है मोबाइल का रेशियो को चेंज करना। तो यहाँ पे आपको साइड में एक ऑप्शन दिखाई देगा, वहीं पे क्लिक करने से आपको ये स्क्रीन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करके इसका रेशियो चेंज कर सकते हैं। ये स्क्रीन पे आपको दिखाई नहीं देगा, तो यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पहले नंबर से आप पॉज कर सकते हो smart view को। इसके बाद जो है फ़ोन के स्क्रीन को डार्क कर सकते हो। ये आपका मूवी देखने के टाइम बहुत ही ज़्यादा काम में आएगा। इसे क्लिक करने से मोबाइल का स्क्रीन डार्क हो जाएगा, बट laptop में आप बहुत ही आसानी से मूवी देख सकते हैं। दोस्तों, screen mirroring के टाइम मोबाइल का पावर को ऑफ करने से आपका screen mirroring Disconnect नहीं होता है। इसके बाद हमारा लास्ट पॉइंट है, कैसे आप screen mirroring को Disconnect कर सकते हैं। इसके लिए आपको वाईफाई को ऑफ कर लेना है, नहीं तो आप smart view पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका screen mirror Disconnect हो जाएगा। दोस्तों, ये था आज का VIDEO. VIDEO आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे बता देना। VIDEO को एक लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।